हिमाचल के सेव बहूल इराकों में पहले ओला उला विस्टी और उसके बाद अब उन्चाईव अलेक्षेत्रों में वरफवारी ने बागब़नों के अरमानों पर पानी फिर दिया है उलावरिस्टी और वर्फबारी से सेव उत्पादकों को काफी निराशा पहुंची है शिमला जिला के रामपुरू पंडर के दूरदराज किन्नुक शित्र के बागवान हरीश लक्टू ने बताया कि साथ हजार फीट से उपर की उन्चाई पर सेव की फ्लावरिंग योवन पर थी इस दुरान ओलावरिस्टे और बर्फबारी हुई है जिस कारण बर्फ से सेव की पौदे तूटे और इससे सारी फसल बरवाद हो गई है हरिश लक्टू बागवान पिछले क्षेत्र किन्नू पंचायत जैसे की पिछले चार दिनों से भारी वर्षा हो रही है पूरे प्रदेश में हम जो खासकर जो बागवान क्षेत्र है जो इसमें भौती नुकसान हुआ है इस वार उलवरिष्टी बर्फबारी से और जो साथ हजार से उपर है इतनी बर्फ आई है जिसने जाड़ी भी लगाई थी उनके तो सत्यानाश हो गया पूरे बगिचे का अभी फ्लोरिंग उसके साथ साथ यहां जो है उनको मावजा दिया जाए जो जितने भी बागवान है जो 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 टे बागवान है उनको भौती नुकसान हुआ है इधर कमर तोल दिया है उपर से करोने ने बिड़ा गर्क कर दिया है पूरे परदेश का और इसलिए हम मांग करते हैं तो इसलिए आप हमारे बागवानों को क्रिशी लौन माप करें और उनको सबसेड़ी दें जिनों के बगिचे खतम हुए हैं जाड़ियां बिड़ा गर्क हो गया पूरा तो इसलिए यह हमारे बागवानों को लाखों की इक्षति पहुंची है पिछले दो दिन से हमारे शेतर में बहुत भारी बर्चा हो रही है और ओलब रिष्टी पी हुई और आज बहुत भारी हुई जिससे हमारे बागवानों का लाखों का नुक्सान हुआ है हमारे जाधर एरिये में नैटिंग लगाई गई है जिसमें बांस नैट वेरा सारे तूट गये है और जो हमारे एरिये की जो सेव है नौबिश वैली में मतलब पूरे रामपूर में विख्यात है मतलब वहां पे जो क्रॉपिंग होनी थी वो बिलकुल ही खतम कर दी है तो मैं सरकार से निवेदन करना चाता हूँ कि हमारे जो बागवान है उन्हें माउज़ा दिलाएं और उनका सयोग करें अभी क्योंकि उनकी वहीं उद्ध्यान विवाग के विशेवाद विशेशक्य जेशी वर्मा ने बताये कि पिछले दो तिन दिनों से वारिश और उन्चाई वाले क्षित्रों में वर्फवारी और ओलावरिस्टी हुई है उस जिससे सेव और दूसरी नगदी फलाउं और फसलों क काफी नुकसान हुआ है। आपर आइट में जहां पर फ्लावरिंग हो ईती उसमें भी चिलिण इंज्री हो एए तो जो फसल मिलंद जहां पर नेट्स जब लगे ओए थे तो नेट्स के उपर भी जो है मतलब की वजह से साथ ज्यादा नुक्षान हो रहा है क्योंकि पधों नेट्स पे जो है बरफवारी टिकी और उस्से जो पेड़ किदने शुरू हो गए जो पेड़ों के उपर गड़ी और इस से जो है पूरी सबी भसलों को जो है काफी नुक्सान हो है तो लो जी वाग की उ सेंटर इंचार्ज को बोल दिया है कि वो जो है जल्दी से जल्दी इसका अकलन करें और सिग्र ही वह अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे उसके अंदुसार जो है जो है रिपोर्ट बनाई जाएगी